10 लाख वाला बिजनेस किस तरीके से हम दस हज़ार में स्टार्ट करें। बड़ा नौकर बनने से अच्छा है कि छोटा सा बिजनेसमैन बन जाओ, ताकि मनी कंट्रोल और टाइम कंट्रोल आपके हाथों में हो, आपको खुला छूट हो अपनी सैलरी को बढ़ाने में और अपने टाइम को इंक्रीज करने में। So my name is Bhoopendra Sharma, motivation speaker and business coach. आज मैं आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। काफ़ी सारे लोग आपको सजेशन देते रहते होंगे कि 10 लाख रुपए इस बिजनेस में लगेंगे, लगेंगे या 1 करोड़ रुपए लगेंगे या 1 लाख रुपए लगेंगे या 5000 रुपए लगेंगे। सो मैं आपको ये बता देता हूँ कि जितना भी बिजनेस आप स्टार्ट करना चाहते हैं, जितने रुपए से, उसका 10% से कम ही आपके बिजनेस में स्टार्टिंग में लगेगा। बट हाँ, उसके लिए आपका profit थोड़ा कम होगा। बट अगर हाँ, स्टार्टिंग में अगर आप profit थोड़ा कम उठाते हो तो 100% आने वाले टाइम में आप सबसे सफल और सक्सेसफुल बिजनेसमैन होगे। बिजनेस का तो रूल से ही होता है कि स्टार्टिंग में कम profit और ज़्यादा क्वालिटी और लास्ट में high profit. जब लोगों की आदत पड़ जाती है तब वही लोग आपसे डबल पैसा चार्ज करते हैं। उदाहरण के लिए अगर बात करें तो आपके सामने जीता जागता एग्जाम्पल जियो का है, फ्री, फिर उनचास रुपये, फिर निन्यानबे रुपये, फिर एक सौ उनचास रुपये और आज की डेट में दो सौ उनतालीस, दो सौ उनसठ, दो सौ उन्नासी तक पहुंच चुका है रिचार्ज। तो आप समझ सकते हैं। और वही अगर बात कर लूँ तो एक टाटा के और भी प्रोडक्ट्स हैं और चाय पत्ती है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें तो स्टार्टिंग में आपको लुभावने विज्ञापन दे करके आपको टेस्ट चखना पसंद करवाती हैं, फिर लास्ट में वही सिस्टम आ लाते हैं। तो इसी तरीके से आपको भी अगर एक चीज़ मैं आपको बता दूं, बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो तो स्टार्टिंग में आपको कम profit तो मिलना ही तय है। तो एक चीज़ तो ये कंफर्म हो गई कि profit तो आपको स्टार्टिंग में कम मिलेगा। साथ ही साथ एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, अगर 10 लाख वाला बिजनेस 10,000 में शुरू करना चाहते हो तो एक रूल्स आपको समझना पड़ेगा कि आपके घर पे कभी भी बस स्टैंड नहीं आता। आपको बस स्टैंड अगर आपको कहीं जाना पड़ता है तो बस स्टैंड खुद जाना पड़ता है, या तो ना तो आपके घर पे एयरपोर्ट आता है, आपको खुद एयरपोर्ट जाना पड़ेगा, और ना ही आपके घर पे कभी भी ट्रेन आती है, आपको खुद रेलवे स्टेशन पे जाना पड़ता है। उसी तरीके से अगर आपके पास कस्टमर्स नहीं आ रहे हैं तो आपको कस्टमर्स के पास जाना होगा। तो इसके लिए जब आप 10 लाख का बिजनेस 10,000 में स्टार्ट करोगे तो वहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या आ जाती है, वो आपके ब्रांड्स आ जाती है। स्टार्टिंग में जब आप अपने ब्रांड के अनुसार वर्क करते हो, उन 10,000 से 10 लाख रुपए आप बनाओगे, जो आप 10,000 रुपये 10 लाख वाला बिजनेस 10,000 से स्टार्ट करोगे तो कैसे स्टार्ट करोगे? जैसे कि बहुत सारी कंपनियां मार्केट में ऑलरेडी हैं जो मटेरियल बना लेती है। उदाहरण के लिए बात कर लेता हूं, जैसा कि आप एक जो है निरमा मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, या निरमा मैन्युफैक्चरिंग हटा देता मैं ये समझ लेता हूं कि आप शूज मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, और एक शूज मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस स्टार्ट करने के लिए लगभग आपको ऑटोमेट मशीन से लेकर के अगर जगह और व्हीकल खरीदने तक लगभग 10 लाख रुपए तक की आवश्यकता पड़ जाती है।
अब उस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपको जब 10 लाख रुपए की आवश्यकता पड़ेगी और आपके पास 10 लाख रुपए नहीं है, अब उस सिचुएशन में क्या करोगे? उस सिचुएशन में एक काम आपके सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या आती है कि माल की क्वालिटी कैसी है। जो भी शूज़ वहाँ पर, उदाहरण के लिए बता रहा हूँ, जो भी शूज़ वो 10 लाख वाली कंपनी बना रही है, क्या वो शूज़ क्वालिटी उसकी ज़बरदस्त है? अगर हाँ तो ज़बरदस्त है तो आप एक ब्रांडिंग करोगे अपने अनुसार, आप उसका कोई ओरिजिनल रीजन नाम दोगे जो दुनिया में किसी भी चीज़ का नहीं होगा, जैसे कि मैकडॉनल्ड्स, टाटा, जोमेटो या फिर होंडा या मारुति, सुजुकी, कभी भी किसी का नाम एक दूसरे से मैच नहीं होता है। तो आप इसी तरीके का यूनिक नेम सर्च करके फिर क्या करना है, उस कंपनी के पास जाना है जो कंपनी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करती है, फिर उससे ये संपर्क करना है कि भैया मैं अगर आपसे बल्क में सामान खरीदता हूं तो आप हमें कितना परसेंट profit दोगे। देखिए दिमाग यहाँ पर ब्रेन यूज करने की जरूरत है आपको। जब आप उनसे कहोगे कि मैं बल्क में सामान खरीदना चाहता हूं, आप मुझे कितना पेमेंट, कितना प्राइस में सामान दोगे, तो देखिए इसके सामान का प्राइस रेट अलग-अलग होता है। देखिए अगर आप एक जोड़ी खरीदते हो उसका अलग है, 10 जोड़ी खरीदोगे अलग है, अगर वही 100 जोड़ी खरीदोगे अलग है, 500 जोड़ी खरीदोगे अलग है, 1000 जोड़ी खरीदते हो अलग है। हर चीज़ में ये सिस्टम लागू होता है। अब आपसे वहां पर थोक सामान का पेमेंट तय हो गया। अब वहां पर अगर कहते हो कि मैं अगर आपका जितना भी सामान ले करके जाऊं, अगर उसका पेमेंट्स आपको आज ही कर दूं तो आप कितने रुपए में हमें दोगे। देखिए ये होता है बाल में खाल निकालना, ये होता है profit मार्जिन। जो बड़े-बड़े प्रेजेंट टाइम में बड़े-बड़े मॉल्स हैं, जैसे कि जैसे कि मॉल्स की बात कर लूँ तो वहाँ पर we mart या मार्ट, बिग बाजार, ये लोग यही करते हैं कि अगर मैं तुरंत आपको पेमेंट्स कर देता हूँ तो आप हमें कितने में माल दोगे, या फिर अगर मैं आपको 15 दिन बाद करूँगा तो कितना दोगे, अगर मैं आपको एडवांस में दे दूँ तो आप कितना हमें profit दोगे। तो इस तरीके से आप तुरंत उनसे क्या करते हो, सामान खरीदते हो स्टार्टिंग में टेन थाउजेंड का, और वो टेन थाउजेंड का सामान खरीदने से आपके तीन profit होते हैं। पहला profit आपको आपके मार्केट को क्या चाहिए ये पता चल जाता है, आपका 10 लाख रुपए का नुकसान होने से ये बच जाता है, माल बिकेगा नहीं बिकेगा, सेल होगा नहीं होगा, कि किसी दूसरे में ही सीख लेना। वही सिस्टम है कि आप दूसरे से ही लेकर के माल और मार्केटिंग करना सीख जाते हो। बिजनेस तो कोई भी स्टार्ट कर सकता है, मैन्युफैक्चरिंग तो कुछ भी कोई भी स्टार्ट कर सकता है, लेकिन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या आता है, मार्केटिंग। अब उस दस हजार प्रोडक्ट से आप मार्केटिंग सीख जाओगे, और जब उस दस हजार प्रोडक्ट से आप मार्केटिंग सीख जाओगे और आपको पता चल जाएगा कि ये माल किस तरीके से सेल हो रहा है, फिर क्या करते हो, जब आप दस हजार का माल किसी से खरीद करके लाते हो, मार्केट में सेल करके फिर से दस हजार का खरीद लाते हो, बिजनेस का पैसा ही बिजनेस में लगाना ही सबसे बड़ा बिजनेसमैन होता है। और जितना भी profit होता है फिर से उसमें री इन्वेस्ट करते हो और जब वहां से सामान खरीदना चालू कर देते हो तब आप क्या करता है, वो कस्टमर जहां से आप पाँच से छः बार सामान खरीद के लाते हो वो कस्टमर आप पर बिलीव करने लगता है, विश्वास करने लगता है। अब आपको वहां से क्या करना होता है, उससे ये बात करनी होती कि भैया मैं बार बार आने जाने का हमारा ट्रांसपोर्ट का खर्चा ज़्यादा हो रहा है, तो क्यों ना आप हमें फिफ्टी थाउजेंड में आपको दे रहा हूँ, प्लस फिफ्टी थाउजेंड का सामान और हमें दे दो। अब इस तरीके से वो और आपको सामान दे देगा। देखिए अब यहाँ पर एक चीज़ और आ जाती है, जब फिफ्टी थाउजेंड का आपको सामान देता है वो आपको एक लीगल बिल आपको मिल जाता है। वो बिल ले जा करके सेम जैसी कंपनी में जा करके फिर से वहां पर दिखा सकते हो, सेम कंपनी में। जैसे कि एक X Y Z private limited footwear company है, वो आपको माल देती है। अब वहां क्या सेम कंपनी जैसी कंपनी में जाते हो और वहां पर वो, क्योंकि उस पर लिखा तो है नहीं कि भैया ये उधार है, आपको जो रसीद मिली है वो रसीद same X Y Z company में जाते हो और वहां पर दिखाते हो कि मैं वहां से सामान इस प्राइस रेट पे खरीद रहा हूं, आप हमें कितने प्राइस रेट पर दे सकते हो। देखिए प्रेजेंट टाइम में बिजनेस का जमाना है और हर कोई बिजनेस करना चाहता है। बिजनेस करने का मतलब क्या होता है, profit अर्न करना। तो अगर profit अर्न करना मतलब है तो हम सामान वहां से लेंगे जहां से profit होगा, बट हमें कभी उसे भी हर्ट नहीं करना है जिसके पास से मैंने पहले सामान उठाना स्टार्ट किया। अब आपको क्या करना है, फर्स्ट मंथ तो वहां से आपने सामान उठाया, बाद में उसे सेल करके उनका पेमेंट करना है, सेकेंड मंथ वहां से सामान उठाना है। लगभग तीन जगहों पर, देखिए चौथी जगह पे तो आपको डिस्काउंट नहीं मिल पाएगा, ये तो मैं भी कह सकता हूं क्योंकि बाल में खाल ज़्यादा देर तक नहीं निकल सकती। आप तीन जगहों तक आपको ट्राई कर सकते हो और तीन जगहों से अच्छा खासा profit आने लगता है। और अब तो आप मार्केट भी समझ जाते हो, लोगों की डिमांड्स भी आपको समझ में आ जाती है, सब कुछ समझ में आ जाता है। गांव से बिलोंग करते हो या सिटी से बिलोंग करते हो, फर्क नहीं पड़ता। लोग क्या चाहते हैं, क्या पहनना चाहते हैं, कितने प्राइस रेट में चाहते हैं। सबसे मेन चीज़ तो यही होती है कि लोग कैसा पहनना चाहते हैं, कितने रुपए तक एफर्ड कर पाते हैं और कितने दूरी तक मेरी सेलिंग प्राइस क्या है और लोगों को डील कैसे करूंगा, सामान बेचूंगा कैसे। प्रोडक्ट कुछ भी बना दो, बस बेचने का तरीका आता होगा। तरीका अगर आपको बेचना आता है तो आप सब कुछ सेल कर दोगे। अब आपको सब कुछ पता चल चुका है और आपके पास profit भी आना स्टार्ट हो गया। अब आप उसी बिल के द्वारा आप उन कंप-, उन लोगों को अप्रोच कर सकते हो जो मशीन मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, उस बिल के द्वारा कि देखिए सर मैं इस ये, ये प्रोडक्ट जो ये प्रोडक्ट है मैं इतना पर डे माल सेल करता हूं, तो अगर आप हमें अपने पास से machinery देते हो तो मैं आपका इतना दिनों में आपका पैसा वापस कर दूंगा। कौन नहीं देना चाहेगा, हर कोई machinery देने के लिए तैयार हो जाएगा जब आप ये टेक्निक उसके पास अप्लाई करोगे। टोटल तीन पार्ट है इस बिजनेस के, चार पार्ट। ऐसा ना हो कहीं ने आपने भगा करके देख लिया, अगर भगा करके देख लिया ना तो बैक करके जाओ, देखो इस तरीके से आप मात्र दस हजार से मात्र दस हजार से आप 10 लाख की machinery आपको वो कंपनीज देंगी और पूरा मेजरिंग सिस्टम अपनाएंगी, सब कुछ आपको सिखाएंगी और लास्ट में आप वहां से उससे profit लेकर के उन 10 लाख मशीनों से ही उसका कर्जा चुकता कर सकते हो। बहुत ज़बरदस्त बिजनेस मॉडल है। आशा करता हूँ आप समझ में आया होगा आपके। अगर आप गांव एरिया से बिलोंग करते हैं तो मैं भी गांव एरिया से ही बिलोंग करता हूं। आप लोगों की मेंटालिटी को बदलना चाहता हूं ताकि एक बिजनेस मेंटालिटी लोगों में आ पाए, लोग अपने सपनों को साकार कर पाए। इसे दोस्तों सबके पास शेयर कर दो, जिसके भी माध्यम से आपको वीडियो मिला उसे thanks बोलो, क्योंकि उसने कुछ सोच समझ के आपका वीडियो सेंड किया है। तो मिलता है फिर किसी अमेजिंग और धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।